Hello everyone, Sat Sri Akal. This is Rupinder and welcome to your channel life skill with Rupinder. जैसे कि आप जानते ही हैं, हर बार मैं कोई नया टॉपिक ढूंढ के लाती हूँ। आज जो टॉपिक है आई थिंक वो सबकी ज़िंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट है, how to stop overthinking. क्या होता है, कभी-कभी हम लोग ना बहुत ज़्यादा किसी चीज़ के बारे में सोचने लगते हैं, या तो वो पास्ट का टॉपिक हो या फ्यूचर, आने वाला फ्यूचर हो उसके बारे में, तो हम उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, लेट्स लर्न अबाउट इट। सबसे पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि what is overthinking. Overthinking क्या होती है, जैसे कोई चीज़ है या कोई टॉपिक है या कोई ऐसी बात है ज़िंदगी में जो आपको बहुत परेशान कर रही है, आप बार-बार उसको रिकॉल करते हैं, उसे याद करते हैं और उससे आपके मन में negative thoughts आते हैं। ये चीज़ होती है overthinking. या कोई ऐसा इंसान है जिसको आप बार-बार याद करते हैं, उसके याद आने से आपके मन में negative thoughts आने लगते हैं, तो this is all called overthinking. अब हम, जब आपको पता चल गया what is overthinking, हमें सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि आपका ट्रिगर पॉइंट क्या है, क्योंकि जब तक हमें किसी बीमारी का हमें रीज़न नहीं पता होगा ना, आप उस चीज़ का इलाज नहीं कर सकते। तो सबसे पहले आप देखिए कि what is trigger of your overthinking. इसमें क्या देखेंगे कि क्या कौन सा थॉट है, या कोई इंसान तो नहीं है ऐसा जो बार-बार आपकी ज़िंदगी में बार-बार आ रहा है, जिससे आप परेशान होकर बार-बार रिकॉल करते हैं, या फिर कोई आपका पास्ट में कोई घटना घटी उसे आप बार-बार याद करके आप बार-बार परेशान हो रहे हैं। तो अगर आपने ये जान लिया कि what is your trigger, तो half of your battle is won, क्योंकि जब तक, जब आपको आधा पता चल गया कि ये बीमारी है मेरी, तो उसका इलाज भी हो जाएगा। अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट इज़, आपको क्या करना है, चैलेंज योर negative thoughts. वो क्या होता है, कभी-कभी क्या होता है ना, आपके ज़िंदगी में कुछ पुरानी समय में कोई ऐसी घटना घटी जो आपको हमेशा याद आती रहती है, वो चीज़ आपको परेशान करती है। तो अब आपको ये देखना है, जब भी कोई पुराना रिकॉल हो या फ्यूचर के बारे में आप बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हो, तो आप इस, उस नेगेटिव थॉट को चैलेंज कीजिए कि क्या इसके लिए इतना परेशान होना जायज़ है, क्या मैं मन गढ़त ही परेशान तो नहीं हो रहा हूँ। कभी-कभी क्या होता है, इमेजिनेशन, आप चीज़ों से चीज़ें जोड़ते जाते हैं, ज़बरदस्ती के बारे में सोचते जाते हैं, कोई बात छोटी सी हो उसको लेके बैठे रहेंगे या उसको बार-बार दोहराना, ये चीज़ें क्या करती हैं ना, आपको आप मतलब बाहर नहीं निकलने देती है आपके नेगेटिव थॉट से। तो आपको इस चीज़ को चैलेंज करने की, क्या ये इतना इम्पोर्टेंट है कि मैं उस चीज़ को इतना तवज्जो दूँ, कि मैं उसको इतना इम्पोर्टेंस दूँ कि कोई परेशान, कोई आपका कोई ऐसा पर्सन है जो आपको हमेशा नीचा दिखाने की कोशिश करता है या आपको हमेशा नेगेटिव थॉट्स में लाने की कोशिश करता है, तो आप ये सोचिए कि मेरा उसके लिए इतना सोचना ज़रूरी है, क्या वो इतना डिज़र्व करता है कि हम उसके बारे में इतना सोचें। तो अगर आपने इतना सोच लिया तो आधा आपका काम और हो गया, क्योंकि आपने उस बंदे के बारे में सोचा कि इसके कारण मेरे को होता है, तो आपको उसके बारे में अब नहीं सोचना। आपको another important very important point आपको क्या करना है, आपको प्रैक्टिस करना है माइंडफुलनेस। माइंडफुलनेस क्या होता है, आपको आपके प्रेजेंट के बारे में सोचना है। आपको कभी भी कोई पुराना थॉट आ रहा है ना, चैलेंज योर थॉट, आपको क्या करना है, आपका ब्रीथ को रियलाइज़ करना है, जो आपको सांस अंदर बाहर ले रही है दो मिनट के लिए, तीन मिनट के लिए, उसको महसूस करने की कोशिश कीजिए। आपकी हार्ट बीट को महसूस करने की कोशिश कीजिए। आपके सराउंडिंग में जो हो रहा है उसको एंजॉय करने की कोशिश कीजिए, उसमें प्रेजेंट रहने की कोशिश कीजिए। ये मत कोशिश कीजिए कि आप पास्ट में क्या कर रहे थे या क्या होगा। आप क्या कर सकते हैं ना, जब आप माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस करेंगे ना, तो आप अपने थॉट्स को रीडायरेक्ट करेंगे प्रेजेंट में। जो आपका पास्ट में या फ्यूचर में आपके थॉट बार-बार जा रहे हैं ना, उसको एक डायरेक्शन मिल जाएगी कि मुझे प्रेजेंट में रहना है, I have to enjoy my surrounding, I have to think about my breathing, मैं जो मेरे साथ हुआ है उन सब चीज़ों को छोड़ दीजिए। Past is past and future is about to come, present is what you are living. आपको प्रेजेंट में जीत जीना है। आप हर चीज़ भूल जाइए तो ज़िंदगी और खुश हो जाएगी, मतलब क्या बोलते हैं, खुशहाल हो जाएगी आपकी ज़िंदगी। अनदर क्या करना है, आप एक काम कर सकते हैं, अगर कोई बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है तो आप किसी उसके लिए एक बाउंड्री सेट कर सकते हैं। <clears throat> सॉरी, बाउंड्री सेट करना क्या हो गया कि आप लिमिट कर दीजिए कि ठीक है, मुझे एक टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है, पास्ट का है या फ्यूचर है, अगर मुझे उसके बारे में सोचना है तो मैं दिन में इस समय में आधा घंटा बस सोचूँगा, उससे बाद, उससे पहले, उससे ज़्यादा मैं नहीं सोचूँगा। आप अपने नेगेटिव थॉट को लिमिट कीजिए, उसको ज़्यादा टाइम मत दीजिए। Don't overtake, let your negative thoughts to overtake your present life. उसको आपकी प्रेजेंट लाइफ के ऊपर मत आने दीजिए। अनदर वन इज़, आप क्या कर सकते हैं, बहुत एक अच्छा तरीका है ओवर थिंकिंग को ओवरकम करने का, आप अपना सेल्फ केयर कीजिए। सेल्फ केयर क्या होता है? Self care is not selfishness. Self care जब आप करते हैं, आप एक्सरसाइज कीजिए, आपके इमोशंस का आप देखिए कि आपके इमोशंस पॉजिटिव हो रहे हों, आपके मेंटल हेल्थ की आप उसका थोड़ा ध्यान दीजिए कि मेंटल हेल्थ मेरी किस तरफ जा रही है। अगर आप थोड़ा-थोड़ा अपनी तरफ ध्यान दीजिए ना, आपकी कोई हॉबी है उसको फॉलो कीजिए, आपका पैशन है उसको फॉलो कीजिए, या आपका कोई बहुत ख़ास है, आपका कोई बिलव्ड है बिल्कुल जिसको आप बहुत प्यार करते हैं, उसके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कीजिए। आपका कोई पेट है या आपकी कोई फेवरेट बुक है, कोई नेटफ्लिक्स सीरीज़ है, वट एवर यू लाइक, थोड़ी देर उसको दीजिए ताकि आप अपना पास्ट और फ्यूचर सब भूल जाएं, आप प्रेजेंट में आ जाएं। ठीक है, it's very important to take care of yourself to overcome your overthinking. Another one is taking action. जब आपको पता चल गया कि मेरा ओवर थिंकिंग इस थॉट के कारण हो रहा है या इस पर्टिकुलर पर्सन के कारण हो रहा है या ये घटना पुराने समय में घटी उसके कारण हो रहा है, तो ये अब समय आ गया है, आप उसके लिए एक्शन लीजिए। अगर आपको कहीं ज़रूरत पड़ती है किसी एक्सपर्ट की हेल्प लेनी है कि तो बिल्कुल उसके लिए हिचकिचाने की ज़रूरत नहीं है, एक्सपर्ट्स की हेल्प लीजिए। अगर आपको लगता है कि ये negative thoughts जो है, overthinking जो है, जो मेरी पर्सनल लाइफ में, प्रेजेंट लाइफ में टू मच इंटरफेयर कर रही है, मतलब इतना इंटरफेयर कर रही है कि आप anxiety फील कर रहे हैं, आप रेस्टलेसनेस फील कर रहे हैं, आपको बिल्कुल चैन नहीं पड़ रहा है कहीं पे, तो आप उसके लिए कोई मेंटल हेल्थ स्पेशलिस्ट की भी हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि उससे क्या होगा ना, वो आपको बहुत सारे तरीके बताएंगे इससे ओवरकम करने का। इसमें बिल्कुल घबराने की या शर्माने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ये चीज़ें परेशान कर रही है overthinking, do work on that. अपनी प्रेजेंट लाइफ पे फोकस कीजिए, because if the present is beautiful, your future will hundred percent will very beautiful. I hope you like my thoughts, what I say, and I hope you all like it. And if you really like it, please do like, subscribe to my channel, and please share my videos if you like with your friends and anyone who need this to overcome overthinking. Thank you very much for watching my video. Bye. Thank you.